नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त मनोज पारस अडेनियम से। आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे पौधे के विषय पर जिसका नाम है bunny ear cactus plant. आज की हमारी video bunny ear cactus के पौधे पर आधारित है। इसमें हम आपको यह बताएंगे कि आप घर पर bunny ear cactus का पौधा कैसे लगा सकते हैं और कैसे उससे अपने गार्डन में सुंदरता प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि आगे आने वाली हमारी अन्य वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही वीडियो को लाइक करें तथा कमेंट करके बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं bunny ear cactus के पौधे के संपूर्ण परिचय और केयर के विषय पर। है बल्कि कम रखरखाव वाला भी है। मेक्सिको के मूल निवासी ओपंटिया माइक्रोडासिस को कई सामान्य नामों से जाना जाता है, जिनमें bunny ear cactus, angel's wings cactus और पोल्का डॉट कैक्टस शामिल हैं। लेकिन इन सुंदर उपनामों से मूर्ख मत बनो। जबकि बन्नी कान कैक्टस बड़े और डराने वाले स्पाइक्स के साथ अन्य cacti किस्मों की तुलना में कम खतरनाक लग सकता है, यह कैक्टस उतना ही कांटेदार है। Bunny ear cactus की सतह पर प्रत्येक सफेद बिंदु वास्तव में एक ग्लोचिड है, जो सैकड़ों छोटी रीढ़ के पैच हैं जो त्वचा में आसानी से निकल सकते हैं। इस प्रकार bunny ear cactus को संभालते समय सावधानी बरतें और यदि आवश्यक हो तो सुरक्षात्मक दस्ताने का उपयोग करें। हालांकि इससे पहले कि आप इसे प्राप्त करने के लिए अपना दिल लगाएं, हम बुरी खबर का वाहक बनने से नफरत करते हैं। खरीद के लिए एक वास्तविक पौधा ढूंढना लगभग असंभव है। वानस्पतिक नाम ओपंटिया माइक्रोडेसिस। साधारण नाम बनी कान cactus, angel wings cactus, polka dot cactus. पौधे का प्रकार कैक्टस। परिपक्व आकार दो से तीन फुट ऊंचा, चार से पांच फुट फैला हुआ। सूर्य अनाश्रयता पूर्ण सूर्य। मिट्टी के प्रकार रेतीला, अच्छी जल निकासी वाला। मिट्टी का पीएच अम्लीय तटस्थ। खिलने का समय गर्मी। फूल का रंग पीला सफेद। कठोरता क्षेत्र नौ ए, नौ बी, दस ए, दस बी, ग्यारह ए, ग्यारह बी। मूल क्षेत्र मेक्सिको। बनी कान कैक्टस देखभाल। इस कैक्टस की देखभाल करना आसान है और यह उपेक्षा पर भी पनपता है। Bunny ear cactus को खुश और समृद्ध बनाए रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक यह सुनिश्चित करना है कि इसे पर्याप्त धूप मिले और अधिक पानी न मिले।
रोशनी। bunny ear cactus को लगातार उज्ज्वल, सीधी धूप की आवश्यकता होती है और जब इसे हाउस प्लांट के रूप में उगाया जाता है तो इसे आपके घर में सबसे धूप वाले स्थान पर रखा जाना चाहिए। आदर्श रूप से इस कैक्टस को हर दिन छह से आठ घंटे तक सीधी धूप मिलनी चाहिए। जब इसे घर के अंदर उगाया जाता है तो इसका आमतौर पर मतलब यह होता है कि इसे दक्षिण या पश्चिम की ओर वाली खिड़की में रखा जाना चाहिए, या आप पूरक प्रकाश प्रदान करने के लिए ग्रो लाइट का उपयोग कर सकते हैं। जब बाहर उगाया जाता है तो सुनिश्चित करें कि कैक्टस को ऐसे स्थान पर न लगाया जाए जो छायादार न हो। मिट्टी अधिकांश cacti की तरह bunny ear cactus सूखी, रेतीली, अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी पसंद करता है। एक मानक कैक्टस या रसीला पॉटिंग मिश्रण पर्याप्त है और अधिकांश नर्सरी या उद्यान केंद्रों में आसानी से पाया जा सकता है। वैकल्पिक रूप से आप गमले की मिट्टी, मोटी रेत और पेरलाइट को समान मात्रा में मिलाकर घर पर अपना खुद का पॉटिंग मिश्रण बना सकते हैं। पानी। यह रेगिस्तानी निवासी सूखा सहिष्णु है और जीवित रहने के लिए इसे बार-बार पानी देने की आवश्यकता नहीं होती है। वास्तव में bunny ear cactus वास्तव में अत्यधिक पानी देने के प्रति बेहद संवेदनशील होता है और बहुत अधिक नमी के संपर्क में आने पर इसकी जड़ सड़ने का खतरा होता है। पानी देने के बीच मिट्टी को अच्छी तरह सूखने दें और जब संदेह हो तो दोबारा पानी देने से पहले थोड़ी देर प्रतीक्षा करें। याद रखें कि रेगिस्तान में cacti पानी के बिना हफ्तों, कभी-कभी महीनों तक भी जीवित रह सकता है। तापमान एवं आर्द्रता। bunny ear cactus को गर्म, शुष्क परिस्थितियों की आवश्यकता होती है और यह ठंड या अधिक नमी को सहन नहीं करता है। तापमान 70 से 100 डिग्री फ़ारेनहाइट 21 से 37 डिग्री सेल्सियस के बीच रखें और यह सुनिश्चित करके अतिरिक्त नमी से बचें कि पॉटिंग मिश्रण अच्छी तरह से जल निकासी वाला है और पॉटिंग कंटेनर में जल निकासी छेद हैं। इस कैक्टस को यूएसडीए जोन 9 ए से 11 बी में साल भर बाहर उगाया जा सकता है, लेकिन ठंडे तापमान से होने वाले नुकसान से बचने के लिए इसे घर के अंदर ही उगाया जाना चाहिए। उर्वरक। यह कैक्टस खराब गुणवत्ता वाली मिट्टी में अच्छी तरह से बढ़ता है और इसे नियमित निषेचन की आवश्यकता नहीं होती है। हालांकि सक्रिय विकास अवधि के दौरान विकास को बढ़ावा देने में मदद करने के लिए शुरुआती वसंत में कैक्टस या रसीले उर्वरक के वार्षिक अनुप्रयोग से लाभ हो सकता है।
bunny ear cactus का प्रचार। अधिकांश cacti की तरह bunny ear cactus को कटिंग द्वारा आसानी से प्रचारित किया जा सकता है। बस कैक्टस से एक पैड हटा दें और इसे 24 घंटे के लिए अलग रख दें ताकि पैड का आधार नरम हो जाए। फिर पैड को अच्छी जल निकासी वाले पॉटिंग मिश्रण से भरे कंटेनर में रखें और इसे ऐसे स्थान पर रखें जहां हर दिन कुछ घंटे सीधी धूप मिलती हो, यह सुनिश्चित करने के लिए कि जड़ें उगना शुरू हो गई हैं। नए पौधे को पानी देने के लिए कुछ सप्ताह बीतने तक प्रतीक्षा करें। bunny ear cactus को पॉटिंग और रिपोर्टिंग करें। bunny ear cactus को हर दो से तीन साल में दोहराया जाना चाहिए। इस कैक्टस को सुरक्षित रूप से पुनर्रोपित करने के लिए सुनिश्चित करें कि आपके पास तेज बालों से खुद को बचाने के लिए मोटे बागवानी या काम के दस्ताने की एक जोड़ी तक पहुंच है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप स्वयं कैक्टस को न छुएं, आप चिमटे का भी उपयोग कर सकते हैं। कैक्टस को अपनी जगह पर रखने के लिए दस्ताने या चिमटे का उपयोग करते हुए पुराने गमले से जड़ के गोले को धीरे से हिलाएं और जड़ों के आसपास से जितना संभव हो उतनी पुरानी मिट्टी हटा दें। फिर कैक्टस को नए बर्तन में स्थानांतरित करें। जड़ों के चारों ओर ताज़ा मिट्टी डालें और इसे मजबूती से थपथपाएं। सामान्य कीट एवं रोग। bunny ear cactus कभी-कभी माइलबग या स्केल जैसे आम कीटों से परेशान हो सकता है, लेकिन अन्यथा काफी हद तक कीट मुक्त होता है। इन दोनों रस चूसने वाले कीटों का इलाज प्रभावित क्षेत्रों पर क्यूटिप या कपास झाड़ू के साथ रबिंग अल्कोहल के नियमित अनुप्रयोग से किया जा सकता है। देखने लायक सबसे आम बीमारी जड़ सड़न है, जो अधिक पानी देने या अधिक नमी के कारण होती है और भाई द्वारा इसकी पहचान की जा सकती है। मुलायम तने या जड़ें हों, दुर्भाग्य से एक बार जड़ सड़न का पता चलने पर इसके बारे में कुछ भी करने के लिए आमतौर पर बहुत देर हो चुकी होती है। हालांकि आप पौधे के शेष हिस्सों को बचाने के लिए अप्रभावित पेड़ों को हटा सकते हैं और उन्हें फैला सकते हैं। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि घर पर bunny ear cactus का पौधा कैसे उगाया जाता है। अगर आपको ये video अच्छी लगी है तो इसे शेयर जरूर करें। ऐसी ही अन्य पौधों के विषय में जानकारी के लिए जुड़े रहें। बस इन कुछ छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखें, आपका पौधा सदैव आपके घर की सुंदरता तो बढ़ाएगा ही, साथ ही साथ आपको लाभकारी और शुद्ध वायु भी प्रदान करेगा। आज की video यही समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं किसी अन्य video में किसी अन्य पौधे के साथ उसकी केयर पर बात करने के लिए। तब तक के लिए अलविदा दोस्तों, हैप्पी गार्डनिंग।